अभिवाद आये टेस्ट बुक सूपर कोचिंग इतिसेक्षिकांतर जालियत अंत्रांशे भवताम भवतिनांच स्वागतम अयमत्र अहम संजेदत सतीही सभी का स्वागत है आज की अपनी बहुत ही बहुत ही सूपर जो है क्लास में आज मैं आपको बताऊंगा मृच्छ कटि जो की एक बहुत ही बहुत ही प्रामाणिक प्रकरण है समस्कुत साहित्य का जिसके करता है शुद्रक आचार्य शुद्रक द्वारा प्रणीत ये ग्रंथ आचार्य शुद्रक द्वारा प्रणीत ये ग्रंथ प्रकरण ग्रंथ है रूपकों की जब नाटकम प्रकरणम भान व्यायोग समवकार डिमाहा इहामरगांक वीति ही प्रहसनम किती ये दस रूपक जो है न इन दस रूपकों में जो दूसरा नंबर आता है नाटक के बाद वो है प्रकरण का प्रकरण का अपना ही एक महत्तो है और सभी प्रकरणों में जो सबसे उतकरष्ट प्रकरणों में से एक है वो है राजा शूद्रक द्वारा विराचित मृच्छ कटिकम यानि मिट्टी की गाड़ी चलिए चलते हैं आप सबको पता है टेस्ट बुक सुपा कोचिंग पर आप सभी को UGC NET JRF संस्कृत कोट 25 के लिए मैं तयारी करवा रहा हूं बहुत बहतरी इन तरीके से प्री क्लास का टाइमंग है 630 पी M Wednesday to Friday वेंजडे· April Sunday यह YouTube पर वीक में तीन दिन में यूट पर आपको मिलूँगा Wednesday Friday Sunday और 730 पी M मिलूँगा आपको Thursday माप कीजिएगा 630 पी M मैं आपको मिलूँगा टाइमिंग मेरा Same रहेगा टाइमिंग मेरा सेम रहेगा 6.30 पीएम मैं आपको मिलूँगा थर्सदे और एंड सैटेड़े प्री मास्टर क्लास only on test book सुबर कोचिंग एप पर ठीक है सभी को आप सभी आप सभी जानते हैं test book सुबर कोचिंग एक में आखरी मौका सेल चल रहा है जिसमें कि आपको आपके पास अनेक अवसर हैं आप प्री स्मार्टपोन जीत सकते हैं बंगाल टाइगर ती सौरफ गांगुली से मिलने का आपको आवसर मिलेगा और साथ बहुत सारे बह система आजका जो पास का जो प्याज़ प्राइस वह बहुत कम है बहुत कम है सबसे उतकरिष्ट करंद्रंद्रिन सबसेant टों से एक है मरच्छकाटी कम ठीक है जल्दी जाए यूट्यूब पे और सब्सक्राइब कीजिए इसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए हमारा आखरी मौका सेल चल रहा है जिसमें आपको अप्टू 90% आफ मिल रहा है दो और साथ-साथ दो साल के लिए आपको टेस्वुक पास भी मिल रहा है 249 रुपीज में यह ओफर स्थिमित है जल से जल जाएए और स्मार्टपॉन भी साथ में आप जीत सकते हैं मृच कटिकम के बारे में मृच कटिकम क अर्थ मिट्टी की गाड़ी टो मृच कटिकम क्या है एक प्रकरण विधा का ग्रुंत है कि प्रकरण विधा है प्रकरण विधा में क्या होता है कि इसमें दस अंक होते हैं ठीक है ना किसी भी प्रकरण में दस अंक होने आवश्यक है इसमें अंगीरस कौन सा है यानि मुख्यरस कौन सा है तो संभोग श्रिंगार या संयोग श्रिंगार ये इसका मुख्यरस है अंगीरस है और केंद्र क्य में कुछ जानते हैं जैसे राज इसके लेखक है राजा शुद्रक इनका समय क्या है प्रथम शताब्दी इसा पूर्व वैसे इतिहास के इतिहास में इनके विशे में प्रामानिक जानकारी उपलब्ध नहीं है लेकिन अंतह साक्ष और बाय साक्ष को जो है ध्यान में रखते वे आचारियों ने जहां पर अपनी कलम को रोका है वो है प्रथम शताब्दी इसा पूर्व क्योंकि क्यों ऐसा है क्यों ऐसा यह भी मैं आपको बताऊंगा क्योंकि इससे पहले आचारीय आए महाकवी भास दरीद्र-चारुदत्तम लिखा है क्या लिखा है दरिद्र-चारुदत्तं फो ये दरीक्लिद्रचारुदत्तं का ही नेक्स्ट पार्ट है आप समझ सकते हैं कि यह पार्ट वन है और जो है मृच कटिकम जो है वो पार्ट सेकिंड है ठीक है ना अब मृच कटिकम शब्द का अर्थ तो है मिट्टी की गाड़ी लेकिन यह शब्द बना कैसे है तो देखिए मृत प्लस शकटिकम मृत का अर्थ है मिटी ठीक है और शकटिकम का अर्थ है गाड़ी ठीक है तो संधी के नियम से कैसे मनेगा मृत प्लस शकटिकम देखो जब भी वर्ग के पहले अक्षर के बाद अगर शव आएगा तालब विश आएगा तो एक सूत्र है है श्चह उससे क्या होगा इस उखके स्थान पे च्छह आदेश हो जाएगा अब देखिए तो और च्छह का सजयोग है यहाँ पर आपने क्या लगाया यहाँ पर पर आपने सूत्र लगाया छे चह पर यहाँ पर लगेगा स्थोह चुनाशु और क्या हुजाएगा ताधिस्तान पर च्चः हो जाएगा तब मिलकर कि बनेगा अटिकम यह घ्रन्त हमेशा नपंसकलिंग में ही होता है इसलिए मृ्च्छ कटी कम ठीक है ना है ना जो मिटी की गाड़ी है तो गाड़ी के लिए तो शकटीका प्रियोग होगा लेकिन जब गरंथ के रूप में आप इसको प्रियोग करेंगे तब यह इसका कुछ सामाण या ध्यन जानते हैं इसके पात्र परिचे सबसे महत्पूर्ण प्रशन सबसे महत्पूर्ण प्रशन बार बार प्रशन आता है इसके नायक कोने तो चारुदत इसके नायक है जो धीर प्रशांत नायक है धीर प्रशांत नायक क्या होता है जो वो चांत रहने वाला होता है जो जो एक प्रकरण से जिसको जो गुस्से से रहीत होता है और सबका भला करने वाला है शांत प्रकरणी का जो नायक है वो धीर प्रक्षांत नायक है हमेशे प्रकरण में दो नायकाएं होती है एक इसमें एक धूता है जो चारुदत्त की पत्नी है मुगधा नायका है यह मुग जिसके पाधे हैं चेहर में सबसे ढ़क अमिर है धनवती है और सांथ में गडीका उसे कहते हैं जिसके वास राजा महराजा लोग जाते हैं और चारो तरव आसन में बैठे रहते हैं वो नरत्य इत्यादी संगीत empowered के द्वारा उनके मन को बहलाती हैं और धनप्राप्त करती है तो वह गड़ीका है तो यह यह पाटली पुत्र की सबसे एस और ये उजेईनी की सबसे बड़ी गड़ी का है ठीक है ना उजैनी की सबसे बड़ी यह जो है गणी का नाइक गणी का है और यही इसमें नाइक है तो दो नाइक हैं इसमें होंगी प्रतिनायक के रूप में कोने प्रतिनायक विलन जिसको हम कहते है शकार यह शकार कोने राजा पालक का साला है यह ठीक है ना राजा पालक का ये साला है और रोहसेन रोहसेन कौन है चारुदत्त का पुत्र है जो जो जिसके साथ के बच्चे जो है ना वो खेल रहे हैं गाडियों से है ना और सब के पास में सोने की गाड़ी है तो वो सेना क्या करती है क्योंकि वो चारुदत्त से बहुत प्रेम करती है और है ना इसलिए वो अपने आभूशनों को उतार करके उस गाड़ी में रख देती है तो मिट्टी की गाड़ी में अपने सोने के आभूशन रख देती है और बच्चे से कहती है ये ले अब तेरी गाड़ होता है और यह थोड़ा बहुत हसाने का काम करता है ब्रह्मन होता है खाता रहता है 24 गंटे तो एक थोड़े नाटक में हसी मजाक के लिए भी इसका प्रियोग होता है तो इसके लिए एक साथ नहीं छोड़ा वो इसके साथ हमेशा रहता है इसलिए इसके लिए किया शब्द का प्रियों किया है सतहर काल मृत्र है कामेंट करके बताई या कि मेरा सर्वकाल मृत्र कौन है फिर पात्र को प्रिचा है 10 अंकों के नाम अगर मैं बताऊं तो अलंकार न्यास पहला है क्योंकि पहले अंक में अपने अलंकारों को वसंसे ना न्यास के रूप में धरोहर के रूप में रखती है फिर द्यूतकार समवाहक एक जो है व्यक्ति है जो जुवारी बनिया उसको जुवा फिर उसके जुवे की लट से उसको मुक्त कराती है शेद मदनिका शर्विलक धुरदिन ठीक है प्रवहन विपरियौई का अर्थ होता है कि गाड़ी की अदला बदली फिर आर्यक आपहरण आर्यक ये एक ये राजा जो पालक के बाद ने जो राजा बनता है ये वो है आर्यक इसके बारे में भविश्यवानी की थी कि ये अवश्य राजा बनेगा और तब क्या हुआ ये अवश्य राजा बनेगा तो ये सोच करके राजा पालक ने इसको जेल में डाल दिया बाद में ये जेल तोड़के बाहर निकलता है और चारूदत ही इसकी बेडियों को काटता है और फिर जा करके ये राजा बनता है और सब कुछ ठीक होता है वसंत सेना मोटन ये आठवा वसंत सेना मोटन या वसंत सेना मर्दन दोरों ही नाम मिलते हैं वसंत सेना का गला घोड देता है शकार और व्यवहार और इसका इलजाम लगा देता है इसका आरोप लगा देता है च अन्त में जैसे ही फरसा चलाके उसे मारने वाले होते तुरंट जो है ना Тुरंट कौन आ जाता है तुरंट वसं से नहाजाती है और वसं सेwynä कहती और अरे मैं जिंदा हूं इसको मतमारो इस पर फिल्म में वी वनिये उस फिल्म का एक छोटा सा भाग में दिखाऊंगा आपको उस फिल्म का नाम कॉमेंट करके बताना है और टैस्ट्ट भूपक सूपा कोचिंग को फॉलो करना है सब्सक्राइब करना है लाइक करना है दोस्तों तक पहुंचाना है तो देखिए अपना आखरी मौका सेल चल रहा है जिसमें की जो है ट्विंटी एट थर्टी फस्ट ऑफ मार्थ इसमें आप जो है बेंगॉल टाइगर भारत की शान शौरफ सौरफ यह कोड आपको यूज करना है आपको एक्स्ट्रा इसमें जो है वो 25% का डिसकाउंट मिलेगा तो सब लोग जल्दी से जाएए टेस्ट बुक सूपर कोचिंग एप पर और जॉइन कीजिए साथ-साथ अंतिम अवसर हमारा चेल रहा है अंतिम अवसर सेल 31st और 31st मार्च त मैं इतना कम मैंने कभी नहीं देखा टेस्ट बुक सूपर कोचिंग पास को कभी भी नहीं देखा तो जल्दी से जो है आप पास लीजिए क्योंकि फॉस्ट ऑफ एपरेल से किवल 12 महिने के लिए 399 का होने वाला है तो जल्दी से जीती है कोड आपको यूज करना है एक्स् 10% एक्स्ट्रा वेलेडिटी उसमें मिलेगी ठीक है तो जल्दी से जाएए टेस्ट बुक सूपर कोचिंग को जो है सबस्क्राइब कीजिए और शेर कीजिए दोस्तों के साथ तो यह तैंक्यों सो मच फिर से मैं एक बार आपको बता दूं मेरा जो समय है वह सिक्स थर्टी पीएम ही मैं आपको मिलूँगा थर्स्टे एंड सैटेड़े को प्री ऑफ कॉस्ट मास्टर क्लास में टेस्ट बुक सूपर कोचिंग पे दोनों फ्री क्लास है जरूर जोइन कीजिए एक नई तयारी के साथ एक्जाम तकी रणनीती मैं आप सब के लिए लेकर के आ रहा तो जरूर आप इस सीन को देखिए और इस पर कौन सी मुवी बनी है यह इंटरनेट पर सर्च करके कॉमेंट बॉक्स में लिखिए बहुत इजली आपको मिल जाएगा और टेस्ट बुक सूपर कोचिंग को जोइन कीजिए ठीक है नमस्ते तो सभी लोग जो है इसको सभी लोग इसको जॉइन कीजिए सभी लोग इसको जॉइन कीजिए और मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसका लास्ट पार्ट जिसमें की इसमें की तो मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसका लास्ट पार्ट तो सब लोग देखिए जल्दी से और कमेंट करके बताइए क्या है नाम का अवाला हूँ तो का उल्दी से और मैं आपको जॉइन कीयो थाला हूँ थाला हूँ धक्यों बड़ग जिखाने रहा हूँ उल्सट पार्ट पार्ट फार्ट बाला हूँ झाल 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 झाल